सो हे नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है युवराज और आप सभी का इस नई वीडियो के अंदर मैं स्वागत करता हूं। तो गाइस, आप में से कई सारे लोगों के मुझे कमेंट और मैसेज मिले कि भाई हमने MIUI 12 को तो अपडेट कर लिया है पर इसके कंट्रोल सेंटर के अंदर हमें कोई भी ब्लर नहीं मिल रहा है। तो गाइस, इसका एक ही रीजन है, कुछ डिवाइस के अंदर MIUI ने ऑफिशियली ब्लर उसको Enable नहीं किया है। तो इसका दो तरीका है, अगर आप चाहे तो रूट का यूज कर सकते हैं, दूसरा है यहाँ पर थर्ड पार्टी एप्स। तो आज की वीडियो में मैं आपको दूसरा तरीका बताने वाला हूँ कैसे आप रूट के बिना ब्लर को कैसे कंट्रोल सेंटर के अंदर Enable कर पाएंगे। उससे पहले गाइस छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आता है, आपके काम आता है तो वीडियो को जरूर से लाइक और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए ऐसे नए नए वीडियोस हम लाते रहेंगे। तो चलिए अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं एक यूजर ने हमारे साथ इस स्क्रीनशॉट को शेयर किया है। Redmi Note 9 पर ये प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ पर सिर्फ आपको ग्रे कलर का एक पीछे बैकग्राउंड देखने को मिल रहा है, कोई भी ब्लर यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसको फिक्स करने का एक ही तरीका है, आपको इसके लिए एक ऐप आता है, उसको डाउनलोड करना पड़ेगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मी कंट्रोल सेंटर इस ऐप का नाम है, फ्री ऐप है, आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। मैं लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। सिंपली गाइस यहाँ पर कुछ परमिशन आता है, उसको आपने यहाँ पर Enable कर देना है। गाइस ऑफिशियल जो ऐप है उसी की तरह ये वर्क करता है, तो आपको यहाँ पर कोई भी प्राइवेसी के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा और इसके अंदर आपको इतना जो बैटरी का इशू है वो भी नहीं हो रहा है। तो आप इसका यूज कर सकते हैं, डेली यूसेज के लिए भी यूज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। और ऑफिशियल से यहाँ पर आपको ज्यादा फीचर्स मिल रहे हैं, मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। पहली बार जैसे ही आप इसको स्टार्ट करेंगे तो डिफॉल्ट में यहाँ पर आपको ये सब उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। उसके बाद गाइस यहाँ पर हमारा ऐप है वो अभी स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लर अभी यहाँ पर आ चुका है, जो ग्रे कलर का बैकग्राउंड था वो चला गया है। अभी अगर आपको ब्लर है उसको मैनेज करना है तो यहाँ पर आपको कलर्स के अंदर उसका ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप इसको थोड़ा सा घटा सकते हैं, ब्लर अमाउंट है उसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, आप अपने हिसाब से उसको सेट कर पाएंगे। मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारे जो आइकॉन है वो ब्लर इफेक्ट में यहाँ पर शो कर रहे हैं। तो इस तरीके से गाइस ये वर्क करता है। यहाँ से आप अपना वाईफाई, ब्लूटूथ जो भी ऑन करना चाहे कर सकते हैं, ऑफिशियल तरीके से ही ये वर्क करता है। साथ में यहाँ पर अगर आपको इसको थीम करना है तो इसके लिए भी आपको अलग से यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, तो उसको भी आप जरूर सेट कर पाएंगे। साथ में गाइस यहाँ पर आपको डेटा यूजर्स का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो अगर आपको डेटा यूजर्स का ऑप्शन है उसको शो करवाना है ऑफिशियल तरीके से तो आप इसके अंदर करवा पाएंगे। ऑफिशियल जो अपडेट आता है उसके अंदर आपको ये देखने को नहीं मिलता है, पर यहाँ पर आपको ये जो फीचर है वो दे दिया गया है। तो अभी मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप अगर चाहे तो देख सकते हैं डेटा यूजर्स है वो भी Enable हो चुका है। तो इस तरीके से गाइस आप यहाँ पर कंट्रोल सेंटर के अंदर ब्लर इफेक्ट है उसको Enable कर पाएंगे।
आशा करता हूँ कि गाइस आपको ये ट्रिक है वो अच्छा लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर ऐसी बात है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बस गाइस आज का जो वीडियो वो यहीं तक था, मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो के अंदर।